ओके दोस्तों, माल लेके वापस आ गए भाई, बोला था आपको कल आने वाले, लीजिए आ गए भाई pc build लेके। एक्चुअली भाई कल जो अपनी वीडियो थी, अगर आपने नहीं देखी you can check from I button. अच्छा वो वीडियो डेंजर भाई, हमने यार सारी जो Parts आप देख रहे हो ना जो आज यूज कर रहे हैं सबके बारे में इन डिटेल बताया, साथ ही साथ ऑफलाइन nehru place से परचेज करा था, तो बिल्कुल देखना बनता है। चलो यार pc build शुरू करते हैं। वैसे ही यार process जो है सारा बिल्ड करेंगे Parts, ये अपना जो अराउंड यार पीसी गया था 1 लाख के आसपास का, तो इसको आप बिल्ड डाउन करते हैं। बाकी गेमिंग टेस्ट भी चलो हो गया, हो पाया, साथ में तो अरेंज कर लेंगे, वरना चलो अभी तो यार पहले pc build करते हैं। जितने Parts है सबका लिंक आपको अगेन डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा जो यूज कर रहे हैं। बाकी मोर और लेस यार आई बटन वाली वीडियो देख लेना कंप्लीट इन्फॉर्मेशन के लिए। चलो यार शुरू करा जाए, let's go. Okay दोस्तों, now time for actual pc build. सारे Parts आ चुके हैं। सबसे पहले तो भाई आपको यार मदर टिका देना है, मतलब मदरबोर्ड। यस सर, अब यहाँ पे मदरबोर्ड अपना पूरा सेट हो गया। अब सबसे पहले आपको क्या करना है भाई, इंटेल का है तो यहाँ पे आपको ये देख रहे हो, ये पोर्ट जो मिल रहा है, यस यार, बस इसके अंदर क्या करना है, ये चीज को थोड़ा पुल अप करना है। ये हम बेसिकली हटा रहे हैं, ये थोड़ा शील्डेड रहता है ना, तो इसको मैं ईजिली यार क्लिप टाइप की चीज होती है, ये हटा गई, ये लो, ठीक है। तो ये थोड़ा इनका ना सेफ इन्वायरमेंट है। इंटेल वाले ना पिन जो है ये इसी के ऊपर देते हैं, अगर आप ध्यान से देखो, है ना। बस सर ये हटाया और इसके बाद ये शील्डेड पेयर ये कुछ इस तरीके से हट जाएगी। और अगर मैं अब आपको दिखाऊं तो here you can see it's look like amazing. अच्छा एक चीज़ और मैंने गौर फरमाया भाई, यहाँ पे जो पॉइंट नहीं होता है प्रोसेसर का एज दिखाने के लिए, वो चीज़ ये लोग अपने ना इस मदरबोर्ड के ऊपर ही देखते रहते हैं। ये देखो आपको थोड़ा बहुत दिख रहा होगा, ये दिख रहा है एरो, तो ये इसी के ऊपर दिया जाता है, समझ गए। ये इंटेल वालों का तरीका है, वरना एएमडी में बेसिकली यहाँ पे देते हैं वो लोग। तो चलो ये प्रोसेसर वाला स्लॉट आ गया, इसमें कुछ यार डस्ट वस्ट नहीं जाना चाहिए। बस अब आपको क्या करना है, अपना प्रोसेसर निकालो। लाइक ये आ गया भाई अपना Intel core i five twelve four hundred F. तो सिंपल यार अपना प्रोसेसर जोरदार है, और प्रोसेसर से कभी भी यार मजाक वजाक नहीं करने का। अब देखो यार इस प्रोसेसर के ऊपर भी अगर आप ध्यान से देखोगे, ये देखिए सर ये एरो दिख रहा है आपको एज में, यस, ये एरो को बस हमें यार इस मदरबोर्ड के ये जो एरो यहाँ पे दे रखा है इसके साथ मैच कराना है, और ये सिंपली भाई इस तरीके से यहाँ पे यार आराम से यार जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। ये देखो ये सेट हो गया, देख रहे हो कोई भी चीज का डिफिकल्टी नहीं हुई, ये एकदम सेट हो गया आराम से। अब इसके बाद हमें भाई थर्मल पेस्ट अप्लाई करना है, पर मोस्ट केसेस में भाई जैसे हम लोग जो फैन यहाँ यूज कर रहे हैं, लाइक आप बॉक्स वाला भी फैन यूज कर सकते हो, पर हम लोग यार एक्सटर्नल कूलर यूज करेंगे लाइक एंटेक वाला। तो इसके अंदर भी अगर आप देखोगे तो यहीं पे थर्मल पेस्ट लगा है, तो ये अगर देखा जाए तो फर्स्ट टाइम pc build कर रहे हो तो थर्मल पेस्ट लगाने की जरूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि फैन वैन पे ही रहता है। बस अब इस क्लिप को आपको यार नीचे कर देना इस तरीके से, और ये जो एरो है इसको यार थोड़ा दम लगाना पड़ेगा, क्योंकि यार प्रोसेसर आपने सेट किया और इसको इजीली यहाँ पे सेट कर दिया। लीजिए सर प्रोसेसर अपना ताबड़तोड़ तरीके से सेट हो गया है। अब देखो यार यहाँ दो केसेस हो सकता है, अगर आप सीपीयू का फैन यूज कर रहे हो तो उसको तो सिंपली आप प्लग इट करना है आपको। ये देख रहे हो ये इंटेल वालों का ना इस तरीके के एजेस रहते हैं, इनको सिंपली आपको यार ये जो सर्कल यहाँ दिख रहे हैं आपको मदरबोर्ड के साइड साइड में, बस इसके साथ यार मैच करके इजीली सेट कर देना है। तो ये तो हो गया अगर आप यार ये वाला पंखा यूज कर रहे हो, मतलब इनबिल्ट, पर हम लोग यूज करने वाले हैं भाई एक्सटर्नल फैन, ठीक है।
थोड़ा स्टाइल स्टाइल के लिए तो हेयर you can see है। अब एक्सटर्नल फ़ैन का भी यार कुछ अलग काम नहीं है, ये देखो, ये सेम ही उसी तरीके से इंस्टॉल होगा, बस इसको हमें साइड से पहले ओपन कर देना है, ये बाद में हम लोग खुद लगा देंगे, ये इजिली क्लिप टाइप की है, पर स्टार्टिंग में इंस्टॉलेशन के लिए आसान करने के लिए हम सिर्फ़ बॉडी लेंगे और भाई इसके बाद हमें यार मैनुअल उठानी है। pc build में भाई मैनुअल काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाते हैं एक एक प्रोसेस यार बाकायदा दिया हुआ है, तो हम उसी तरीके से ये क्लिप को ऐसे यार डायगनल लगाएँगे, जैसा जैसा यार मैनुअल में दे रखा है उस हिसाब से भाई हम लोग ये सारा प्रोसेस करेंगे, तो मैनुअल पढ़ना थोड़ा सा इंपॉर्टेंट हो जाता है in case of this. Okay दोस्तों, कुछ इस प्रकार से ये सेट होना है। अगर मैं आपको दिखाऊं तो ये देखो, मैंने इसको इंटेल के हिसाब से यार इसके चारों ये एजेस को कर दिया। एक चीज और, इसको रिमूव कर देना है बिफोर यूजिंग, तो इसको मैंने हटा दिया, ठीक है, ये अपना साइड रख देते हैं। अच्छा एक और चीज है, एक प्लेट मिली है इंटेल के लिए खास करके यार, इन्होंने एक प्लेट टाइप की है, देखो इस तरीके की एक प्लेट है, इसको नीचे रखना है। ये प्रोसेस भाई उन लोगों के लिए ऐसा अगर आप भाई एक्सटर्नल यूज कर रहे हो, वरना इनबिल्ट का तो कोई दिक्कत ही नहीं है। बाकी हाँ डेडिकेटेड वीडियो पे मोर डिटेल्स मिल जाएगी, आई बटन पे है वो वीडियो। अब यहाँ पे बस मेरे को इसको लगा देना है, पर उससे पहले मुझे यार विद इन द बॉक्स देख सकते हो, एक यहाँ पे दे रखा है इन्होंने, ये क्या है, ये वही है, आप समझ चुके हो यार, थर्मल पेस्ट इन्होंने प्रोवाइड करा है। तो बस फिर क्या था भाई, फ्री का माल छोड़ेंगे तो नहीं, बस यहाँ पे हम लोग यार ये लो यार थोड़ा सा थर्मल पेस्ट हमने लगा दिया, इतना काफी रहेगा, देख सकते हो, ठीक है। अब इसके बाद आपको क्या करना है, थर्मल पेस्ट जस्ट बाद भाई अपना ले आओ फैन और इसको यार इजिली यहाँ पे सेट कर दो। अब सेट करने के बाद भाई स्क्रू अप का प्रोसेस है, इट्स क्वाइट ईजी, आप इजिली कर सकते हो। मैं फटाफट से स्क्रू कर देता हूँ, ठीक है दोस्तों, ऑलमोस्ट मैंने डन कर दिया और ईजिली सारे स्क्रू यहाँ पे अप कर लिए। तो थोड़ा मैनुअल देख लेना, अगर मैनुअल भी नहीं देखना तो भाई हमारी आई बटन वाली वीडियो एक बार सेट हो गया तो ये देखो यार ये पूरा सेट हो गया मामला बिल्कुल नौजवान। और ये पंखा अब ले आओ, पंखे यार बाद में लगाने के लिए सही रहता है। अब इजीली यार इसको यार ये वायर वायर को भी हम देखते हैं, पर सबसे पहले फैन को सही से लगाना है। एक बार ये चीज सेट हो गई तो कुछ इस प्रकार की दिखेगी, देख सकते हो फैन अपना पूरी तरीके से सेट हो गया। और हाँ यहाँ पे यार जो क्लिप व्लिप हमने लगा के सेट कर दिया। एक और चीज है भाई, आप चाहो तो पीछे भी फैन लगा सकते हो, डिपेंड करता है फ्यूचर में आप अपग्रेड करते हो तो। ये बेसिकली प्रोसेसर सेट हो गया सर, फैन प्लस आपका प्रोसेसर टॉप क्लास। अब ये प्रोसेसर के बगल में आपके रैम स्लॉट होते हैं और ये इसके यार साइड में अगर आप देखोगे तो ये पिन होते हैं, इनमें से हमें यार सेकंड और फोर्थ वाला ओपन कर लेना है, because we are going for the, समझ गए ना, हम डुअल चैनल रैम यहाँ पे इंस्टॉल कर रहे हैं, तो ये सेकंड और फोर्थ बेस्ट रहेगा। रैम इंस्टॉल करना तो काफी सिंपल रहता है भाई, आपको ये देख रहे हो ये बीच वाला पॉइंट, इसको बहुत बारीकी के साथ यार मदरबोर्ड के ये वाले पॉइंट के साथ एडजस्ट कराना है। और एक बार भाई रैम स्लॉट आपके अगर उसमें फिक्स हो गई है तो दोनों तरफ से दबाना है आपको एकदम। थोड़ा यहाँ मैं प्रेस करता हूँ, अब ये देखो यार क्लिप की आपको आवाज़ आ जाएगी बेसिकली, इसका मतलब है रैम आपकी सेट हो गई है। ऐसे ही हम दूसरी रैम भी सेट करते हैं लाइक दिस, अगेन भाई प्रेस करेंगे और ये आपकी रैम सेट हो गई है। तो इस तरीके से हमने भाई अपनी दोनों रैम यहाँ सेट कर दी है, ठीक है। रैम और यार प्रोसेसर अपना चकाचक सेट हो गया। अब बारी है भाई स्टोरेज की, तो हम लोग भाई यहाँ पे N V M E S S D भी यूज कर रहे हैं, तो उसको इंस्टॉल करते हैं। अच्छा एक चीज और मैं आपको दिखा दूं भाई, जो हमने फैन यहाँ पे लगाया इसके साथ यार फैन को कोई पावर देना पड़ेगा, तो इसका कहाँ पे यार पावर सोर्स है, ये देखो यार रैम के आपको जस्ट बगल में दिख रहा है सीपीयू फैन, बस यहाँ पे आपको यार ये पोर्ट को आराम से यार यहाँ पे सेट कर देना है। तो ये तो बहुत ईजी काम है और ये करना जरूरी है, वरना फैन ही नहीं चलेगा पता चले। तो ये यहाँ पे ऐसे सेट हो गया।
एक चीज़ और मैं दिखाना चाहता हूँ भाई, अब अपने जो ये फ़ैन हमने लगाया ना, इसके अंदर लाइट वाइट का भी सिस्टम है, तो इस तरीके का यार कंट्रोलर दिया गया लाइट के लिए। ये हर में नहीं होगा, पर हाँ अगर आपका फ़ैन है लाइट वाला तो ये मिलता है। अब इसका कनेक्शन भी आपको मदरबोर्ड पे ही मिलता है, अगर आप ध्यान से देखो तो यहाँ पे आप देख पा रहे होगे यार add L E D two, L E D one, तो ये बेसिकली एलईडी वाले पोर्शन होते हैं। यहाँ पे बस हम इसको कनेक्ट कर देते हैं, ये बेसिकली एलईडी कंट्रोल हो जाएगा मदरबोर्ड के एक बटन से, सॉफ्टवेयर की मदद से आप फैन भी कर सकते हो। ठीक है दोस्तों, अब यार वापस से एनवीएमई एसएसडी पे आए तो अगर ध्यान से देखोगे तो भाई यहाँ पे हमें स्लॉट मिलता है, ये एसएसडी का ही स्लॉट है एनवीएमई का। अब देखो ये पंखे ने थोड़ा जगह घेर लिया, कोई नहीं, हमारे पास इस मदरबोर्ड पे और भी स्लॉट है, तो यहाँ हमें नीचे की साइड मिल जाता है। तो ये देखो इसके, इसको हटाता हूँ तो ये प्लेट हटाते हैं, यहाँ पे आप देख सकते हो एक एनवीएमई एसएसडी का स्लॉट, और अगर थोड़ा सा इधर जाओगे सर एक इधर है, तो मैं ये वाले पे अभी इंस्टॉल करने जा रहा हूँ। ये देख सकते हो यार एसएसडी कितनी छोटी सी साइज में होती है, और ये बेसिकली स्लॉट के लिए बनी हुई है। तो बस आपको कुछ नहीं करना भाई, इसका तो बहुत सिंपल process है। ये आपने ऐसे अंदर करा और बात सेट हो गई। अब यहाँ पे मेरे को एक स्क्रू अप कर देना, ये स्क्रू मदरबोर्ड के बॉक्स में है, तो लीजिए सर ये मदरबोर्ड से निकाला स्क्रू, और यहाँ पे हमने इजिली इसको यार टाइट अप कर दिया है, और देख सकते हो एसएसडी अपनी टोटली सेट हो गई। एक चीज और भाई, वापस इसको लगाने से पहले इनके ऊपर भी ये देखिए सर, ये क्या है, ये इनका बोल सकते हो यार आप एसएसडी का थर्मल पेस्ट है। तो अभी मैं एक को हटा देता हूँ, ये चिपचिपा सा रहता है, तो बस इसको अब मैं यहाँ पे ऐसे सेट कर देता हूँ, बाकी स्क्रू अप अगेन कर देता हूँ। तो देख रहे हो ना कितना आसान है भाई, ये सबसे बेस्ट स्टोरेज टाइप है, मतलब एनवीएमई एसएसडी, और फास्टर भी है, और इंस्टॉल करना देखो कितना सिंपल है। यही अभी हार्ड ड्राइव करेंगे तो देखते हैं। हाँ एक चीज और बता देता हूँ, अगर आप एनवीएमई एसएसडी इंस्टॉल करते हो ना तो यहाँ देखो आपको कुछ यार साटा पोर्ट मिलते हैं, ये बेसिकली है वही एसएसडी और अपने हार्ड ड्राइव के लिए। इसमें से कुछ यार आपके नॉट वर्किंग में चले जाते हैं अगर आपने यार एनवीएमई इंस्टॉल करी है, तो वो आप मदरबोर्ड से चेक कर लेना। ठीक है दोस्तों, फाइनली हमने मदरबोर्ड पे जितना काम कर सकते थे कर लिया। अब हम लोग चलते हैं कैबिनेट की तरफ। ओके, तो ये कैबिनेट हम लोग यहाँ पे यूज कर रहे हैं। आप कैबिनेट से यार घबराना बिल्कुल नहीं है, क्योंकि इसमें ही सारा पार्ट जाना है। अच्छा एक चीज और मैं आपको दिखा दूं, ये होता है पीछे तारों का गुच्छा, ये कैबिनेट की कुछ वायर होती है। अब ये इनमें से जितनी भी आप वायर देख रहे हो ना, कुछ को फैन की वायर है, इनको हटा देते हैं, साइड कर देते हैं। ये देखो ये जितनी भी वायर है, लाइक इसमें से आपको यार कुछ छोटे छोटे पिंस वाले कनेक्शन मिलेंगे, देख रहे हो ये इतने छोटे छोटे से, इनको आपको ध्यान रखना है। साथ ही साथ आजकल तो भाई टाइप 3.0 वाला एक यार यूएसबी वाला, ये आपको ध्यान देना है, ये दो, और इसके अलावा आपको यार दो और मिलेंगे, एक ऑडियो और एक यूएसबी वाला। देख रहे हो ये कुछ मैंने आपको जो बताया है ना, ये ही फ्रंट के कनेक्शन है, बाकी कोई तार काम की नहीं है, सही बताऊं तो वो सब फालतू है। ये चार आपके हाथ में होने चाहिए, और ये चार बेसिकली ये देख रहे हो यहाँ पे आपको एक यार होल टाइप का मिलेगा, हर कैबिनेट में होता है, यहाँ पे दिया जाता है यार, उसकी मदद से इसको बस यहाँ से पास कर देना है। और ये देखो यार ये फ्रंट से मैंने यहाँ से निकाल दिया। अब इसको अपने मैनेजेबल हिसाब से ये दो दो है, इनको आप यहाँ से भी निकाल सकते हो, अपने मदरबोर्ड के हिसाब से ये चीज करनी है। कैबिनेट की यही बस चार केबल जो होती है वो यूजफुल होती है, बाकी कोई भी नहीं है, बाकी सब वेस्ट है। यहाँ अब हम पावर सप्लाई पहले इंस्टॉल कर देते हैं। ले लीजिए यार पावर सप्लाई, पावर सप्लाई की भी बताऊं तो दो ही तारें हैं जो मेन होती है, बाकी सारी वेस्ट टाइप की है, वेस्ट नहीं बस उनका यूज यार फ्रंट में नहीं आता है। अब ये देखो इसको भी मैंने यहाँ से कर दिया, फैन हमेशा नीचे साइड होगा पावर सप्लाई का, और इसको आपको यहाँ से निकाल के अपने कैबिनेट के हिसाब से किसी में ऊपर भी रह सकता है, सेट कर देना है। एक बार सेट हो गया तो भाई स्क्रू अप कर लेना, स्क्रूज आपको यार पावर सप्लाई के साथ ही मिलेंगे। ये मैंने कर दिया भाई स्क्रू अप, पावर सप्लाई अपनी टोटली कनेक्ट हो गई है।
अब यहाँ पे देखो पावर सप्लाई की कुछ वायर्स आपको मिलेगी, कुछ नहीं, ये बंडल मिलता है पूरा, पर इनसे भी कुछ यार कुछ खतरनाक नहीं सीन है। आपको सबसे पहले एक मोटी वायर सर्च करनी है जो इस तरीके की दिखती है, देख रहे हो ये क्या ही हेल्दी टाइप की दिख रही है, यही सबसे मेन वायर होती है। तो इसको आपको क्या करना है, अपने मदरबोर्ड के हिसाब से बेसिकली ये यहीं से यार ज़्यादातर केसेज में यहीं से जाती है, तो आपको यहाँ से इसको पहले ही निकाल लेना है। सेकंड, इसके बाद आपको एक और ऐसी वायर मिलेगी, देख रहे हो ये वाली वायर, ये पीसीआई इस पे कुछ लिखा है, ये आपकी यार ग्राफिक कार्ड की वायर है। तो ग्राफिक कार्ड इंस्टॉल कर रहे हो तो इसकी जरूरत, ये अगेन भाई ये भी आप नीचे से, लाइक जहां से हमने यार फ्रंट की नहीं निकाली थी वहीं से आप इसको निकाल दो तो बेस्ट रहेगा, क्योंकि यार ग्राफिक कार्ड भी अपना इसी पोर्शन में लगता है। और एट the end भाई आपको एक और ऐसी वायर मिलेगी, देख रहे हो ये थोड़ी सी और हेल्दी टाइप की, ये बेसिकली सीपीयू को पावर देगी, तो इसको आप ऊपर से निकाल सकते हो सबसे ऊपर हेड से, लाइक ये बेस्ट पॉइंट रहता है इसके लिए। और ये सारी वायर को आप मैनेज कर सकते हो अपने हिसाब से। ये भी हमने यहाँ से बाहर निकाल दी। ये हमने भाई सारा बेसिक और सबसे हार्ड काम कर लिया, आपको बता दूं वायर में। बाकी जो वायर्स बची यार पावर सप्लाई की, वो सारी हार्ड ड्राइव इन सबको पावर देने के लिए, और बेसिकली जो मेन था वो हमने निकाल दिया। अब इसमें मदरबोर्ड लाते हैं और सेट मारते हैं। ठीक है दोस्तों, यहाँ पे तारे मैंने सारी सेट कर दी है जहां जहां पे जरूरत थी। अब हम क्या करेंगे भाई, मदरबोर्ड लेके आना है। अच्छा एक चीज और, मदरबोर्ड लाने से पहले आपको यहाँ पे आईओ शील्ड लगाने की जरूरत है। अब देखो मेरे मदरबोर्ड में ये सीन है कि आईओ शील्ड लगा हुआ है इनसाइड मदर, तो मेरे को जरूरत नहीं है, तो डायरेक्टली मैं मदरबोर्ड लेके आऊंगा और ईजिली इसको यार यहाँ पे ऐसे करके ईजिली जितना आराम से हो सकता है सारे तारों वारों को हटा के, ठीक है, यहाँ मदरबोर्ड अपना टॉप क्लास आराम से पूरा सेट हो चुका है, मामला गर्मा गर्म। अब आपको भाई स्क्रू करने हैं। अब जहां जहां पे आपको यार देख रहे हो स्क्रूज के होल मिल रहे हैं, यहाँ यहाँ पे स्क्रू करना है। स्क्रू कहाँ से मिलेंगे आपको यार, कैबिनेट के साथ बहुत सारे स्क्रू मिले होंगे, वही यहाँ पे आएंगे। बस वो स्क्रू को निकालना है सर। और यहाँ पे आपको यार अब आपने मदरबोर्ड सही से सेट कर दिया होगा तो आपका यार एकदम दोनों चीजें साथ में आ चुकी होगी। और बस अब तो यार स्क्रू करने का काम है, ये तो आप यार आ, करते आ रहे हो, मतलब ये तो आइडिया होगा ही, तो इजिली, ठीक है ना। तो स्क्रूज तो आपको यार आराम से कसी लोगे। तो यहाँ जैसे मैंने एक कस दिया, आप जहां जहां पे जरूरत है, जहां जहां पे आपको ये देखो एक यहाँ पे है, फिर एक यार हर कोने पे होता है, तो वो आप कर लेना फटाफट से। एक बार भाई आपका मदरबोर्ड यहाँ पे टॉप क्लास सेट हो गया, सारे स्क्रू कस गए। अच्छा स्क्रू ध्यान से करना, ये भाई तीन तरीके के स्क्रू मिलते हैं आपको, तो मैंने पहले यार यहाँ पे गलत कर दिया था और आप देख सकते हो मैंने सही वाला ही कर दिया। तो हाँ ये आप मैनुअल से देख सकते हो। एक बार यार ये सारा काम हो गया, ऑलमोस्ट आपका पीसी डन हो चुका है। बस अब जल्दी से वायर लगाते हैं। तो देखो सबसे पहली वायर तो हम सीपीयू वाली लगाने वाले हैं जो इस प्रकार की दिखती है, और इसका आप कनेक्शन भी देख सकते हो, यहाँ पे आपको दिख गया, ठीक है। तो बस मैं इसको फटाक से लगा देता हूँ। लीजिए सर सिस्टम सेट हो गया, हमने आराम से यार प्रोसेसर वाली यार वायर कनेक्ट कर दी है, सबसे मेन वायर थी। अब इसके अलावा एक और मेन है, I think शायद आप लोग समझ चुके होंगे, ये वाली, यस यार ये हमने बड़ी वाली यहाँ से वायर निकाली भी थी, याद होगा आपको। तो ये सारा प्रोसेस इसलिए इनिशियल हमने डन कर लिया था। अब इसको सिंपली यहाँ पे यार प्लग इट कर देना। अगेन भाई इसमें थोड़ी पावर लगती है, कृपया थोड़ा जान प्राण के साथ भाई इसके ऊपर पावर लगाइए। तो यहाँ पे इसको यार इजिली आपको कनेक्ट कर देना है। अच्छा ध्यान से करना है, ये मदरबोर्ड ना बेंड हो जाए, ठीक है दोस्तों। एक बार ये भी सेट हो गई, वायर आप खुद से मैनेज कर लेना यार, ठीक है ना, वो तो अपना काम है, आपको कैसे रखना है। तो ये दो मेन थी, एक यार आपने मदरबोर्ड को दे दिया, एक प्रोसेसर को। अब हम बात करें फ्रंट कनेक्शंस की, ठीक है। फ्रंट की हमारी यार तीन चार तारे जैसा मैंने बताई थी। सबसे पहले तो आपकी एक ये वाली होगी, ये क्या है यूएसबी थ्री जीरो वाली, या इसका कनेक्शन आपको दिख गया होगा, ये रहा, ये देख रहे हो। तो बस इसको आपको यार अपने मदरबोर्ड के हिसाब से यार जहाँ पे इसका कनेक्शन आ रहा है उस हिसाब को वायर को यार वहां से निकालना है। ये हमने एक डन कर दी। अब भाई मदरबोर्ड के नीचे वाले पोर्शन में आपको दो मिलती है, जो हमने यार दो वायर नहीं देखी थी, मैं बोल रहा था ये दोनों का नीचे का काम आता है। एक इसमें से होती है भाई एच डी ऑडियो, अगर आप ध्यान से पढ़ोगे तो एक पे यार आपको एच डी ऑडियो लिखा हुआ दिखेगा और एक होती है यूएसबी की। अब इनको, इनको जो लगाने का वो प्लग वाला सिस्टम है वो यहीं पे है और सब पे नाम लिखा हुआ है बकायदा। तो यहाँ आप देख सकते हो यूएसबी लिखा है, यूएसबी वाली यहाँ लग जाएगी और ऑडियो देखो यहीं पे लिखा हुआ है, ये रहा ऑडियो वाला एच डी ऑडियो, इसको यहाँ लगा दूंगा। बस दो कनेक्शन यहाँ आएंगे। ठीक है दोस्तों, यहाँ पे हमने दोनों इन दोनों को भी सेट कर दिया, एक यूएसबी हो गया। अब लास्ट बचा है वो है भाई ये फ्रंट कनेक्शन। ये फ्रंट वाली तारें होती है जो छोटी छोटी, आपको मैंने बहुत सारी तारें नहीं दिखाई दी, ये देखो ये मेन है, इससे ही आपका पीसी वीसी स्टार्ट होता है। तो इसको जो कनेक्शन है वो बेसिकली मोस्टली यार यहीं पे होता है, ये देख रहे हो ये लास्ट वाला। इसका बेस्ट पता है कहाँ से आप कर सकते हो, यस यार मैनुअल, यहाँ मैनुअल बहुत इंपॉर्टेंट है। ये देखो यहाँ सिस्टम पैनल के अंदर देखो सारे कनेक्शन बता रखे हैं, तो उस हिसाब से आप यहाँ पे कर लेना, ये जरूरी है भाई, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, यहीं से होगा। तो सारे स्विच बता रखे हैं कहाँ कहाँ क्या लगेगा, फटाक से मैं ये चीज करता हूँ। तो लीजिए सर देख सकते हो मैंने मैनुअल से आराम से सारे कनेक्शन कर दिए। यहाँ पे हमने मोस्टली पीसी डन कर दिया है। अब बस बचा है ग्राफिक कार्ड और एक हार्ड ड्राइव लगानी है। तो सबसे पहले ग्राफिक कार्ड करें या हार्ड ड्राइव करें। ओके दोस्तों, अब हार्ड ड्राइव का क्या सीन है, इवन हार्ड ड्राइव के अलावा एसएसडी भी है आपके पास, तो सेम कनेक्शन है दोनों का। अब इस कैबिनेट के हिसाब से भाई यहाँ पे था हार्ड ड्राइव का, तो ये मैंने इसके अंदर से बक्सा निकाल लिया। अब ये मैं बेसिकली हार्ड ड्राइव लूंगा और इस बक्से में ऐसे कर, ये देखिए सर ये गया, ठीक है। अब यहाँ पे स्क्रू अप कर दूंगा, ये स्क्रू मेरे को मिलेंगे अगेन भाई जो कैबिनेट के साथ स्क्रू थे। अच्छा इसको यहाँ पे रखने के बाद मेरे को अगेन यहाँ टाई अप कर देना है। और अगर आपको दिखा पाऊँ तो यहाँ देखो यार कैबिनेट के नीचे साफ साफ आपको यहाँ पे लिखा हुआ भी मिल जाएगा हार्ड ड्राइव एसएसडी, ये देख रहे हो थोड़ा थोड़ा सा, और यही स्क्रू अप होते हैं और ये इसके स्क्रू है। तो इस तरीके से बेसिकली यहाँ हार्ड ड्राइव सेट करते हैं। ठीक है दोस्तों, हार्ड ड्राइव मैंने यहाँ पे इंस्टॉल कर दिया। अब सेम प्रोसेस भाई एसएसडी के लिए भी है। अब इन दोनों में भाई ये दो चीज आपको दिखेगी, एक भाई हार्ड ड्राइव को पावर देना है और एक इससे डेटा ट्रांसफर करना है। तो डेटा ट्रांसफर के लिए हम लोग साटा केबल यूज करेंगे। मैंने मदरबोर्ड के अनबॉक्सिंग टाइम दिखाया था ना, वो साटा पोर्ट यहाँ पे एक लगा दो। लाइक ये देख सकते हो यार, ऐसी केबल थी ना अपनी, मैंने दिखाया था। अब इसको सिंपली आपको यार एक प्लग तो यहाँ आपका जाएगा इजिली, ठीक है। इस सेकंड वाला कहाँ जाएगा, ये जा रहा है भाई मदरबोर्ड के ऊपर, तो यहाँ से आप कनेक्शन निकाल सकते हो अपने मदरबोर्ड के हिसाब से। बात रही इसको पावर देने के लिए, तो पावर सप्लाई सबको पावर देगा, तो इस पावर सप्लाई में आपको भाई ऐसा केबल आराम से मिल जाएगा जो यहाँ कनेक्ट होगा। ये कुछ इस प्रकार से दिखते हैं, ये साटा लिखा भी रहता है इन पे, इसका यूज करना है और यहाँ भाई इजिली इसको पावर दे देना है। हो गया, सिस्टम रेडी है भाई। ऐसे ही एसएसडी में भी करना है आपको। अब बाकी बात करें ये फ्रंट वाली साटा की, ये बेसिकली भाई साटा पोर्ट आपको दिख गए होंगे, तो इसके अंदर ये फ्रंट से जो हम लेके आए हैं उसको आराम से आपको यहाँ पे कनेक्ट कर देना है। अच्छा हमने तो यहाँ पे भाई एनवीएमई एसएसडी लगाई है, तो ये देख लेना कौन से बंद है, ठीक है। ये अपना सेट हो गया। यहाँ पे ऐसे ही आपको एसएसडी भी सेट करनी है तो एक एसएसडी का यहाँ लग जाएगा, हार्ड ड्राइव भी सेट हो। लास्ट पार्ट तो भाई अपना जीपीयू है, तो जीपीयू अपना इस सॉकेट में आएगा, उस हिसाब से भाई आपको यहाँ पे ये क्लिप हटा देनी है। एक बार ये चीज डन कर ली, लाइक यार मैंने कर दी है, तो अब आप अपना जीपीयू लेके आ जाइए सर। और सबसे आसान काम है, इस स्लॉट को यहाँ पे ओपन कर देना है बिल्कुल आपको, और ये जीपीयू लेके आना है और यहाँ पे बस स्लॉट में फंसाना है। ये तो एकदम गेम टाइप का है भाई, और इजिली यहाँ पे जीपीयू को ऐसे यार प्रेस करना है, प्रेस करोगे तो आवाज़ भी आ जाएगी और क्लिप भी सेट हो गई और आपका जीपीयू इंस्टॉल हो चुका है। बस यहाँ से स्क्रू करना जरूर है आपको, ये चीज़ मत भूल जाना, ठीक है ना। जीपीयू भी अपना सेट हो गया, बट हाँ जीपीयू को पावर देनी है तो अगेन भाई पावर सप्लाई में से निकालेंगे। इस तरीके की भाई पीसीआई एक्सप्रेस लिखा होगा, ये इस स्लॉट के लिए ही बनती है, तो इसको बस आप ग्राफिक कार्ड में प्लग इन कर दो। कहाँ से निकालना है वो आप पे डिपेंड करता है। लाइक ये हम लेके आ चुके हैं और ईजिली यहाँ पे बस यार बस ये कर दिया सर, हो गया पीसी आपका रेडी, आपको बता दूं मैं। बट एट फाइनल हमें कुछ एक दो चीजें और करनी है कि वो ये है कि भाई अगर आपके यार जैसे ये वाला पीसी अपना, इसमें तो इतने सारे फैन वैन है, तो इस कारण क्या हुआ है कि भाई फैन को भी पावर देनी है, तो इस तरीके का आपको कैबिनेट के साथ प्लग मिल रहा है। ये अगेन भाई ये देखो आपको सेम ऐसा पोर्ट मिल जाएगा जिससे हमने अभी हार्ड ड्राइव को पावर दी थी ना, उसके साथ बेसिकली इसको कनेक्ट कर देना है। तो सिंपल है, बस ये हो गया सर, इतना सा काम था। अगर जितने भी आपको कनेक्शन ऐसे मिल रहे होंगे उनको ऐसे ही कनेक्ट करना है। काफ़ी सारे यार मोलेक्स कनेक्टर से कनेक्ट होते हैं ऐसे यार पंखे जो है ये इस तरीके से सबको कनेक्ट कर दो, बस हो गया। यहाँ पे पीसी डन हो गया, बंद करता हूँ, सब कुछ सेट है। ओके दोस्तों pc build हो गया, दिख नहीं रहा क्या मैं, रुको यार ये जरा स्क्रीन को थोड़ा सा ये कर देते हैं, ठीक है। अब तो आपको यार शो हो रहा होगा पीसी अपना यार डन हो चुका है, बिल्ड कंप्लीटली देखा जाए तो। अब यहाँ मैं ऑन करता हूँ, सबसे पहले पीछे से ऑन करते हैं पावर सप्लाई को, और ठीक है एक लाइट जल गई है और आगे से दबाया मैंने स्विच, कौन सा बटन है, yes this, okay here is the first look you can see भाई। इनसाइड से भी देख सकते हो, मतलब एक ओवरव्यू हम लोग जरूर देख लेंगे कैसा पीसी दिख रहा है। तो आपको एट the end भाई चमकीले कलर के लाइटें मिल जाती है, चारों तरफ से सब कुछ चल रहा है। बाकी हाँ यार पीसी बनाना सब कुछ नहीं है, आपको इसके बाद यार विंडोज़ भी इंस्टॉल करनी पड़ती है। आई बटन पे आपको विंडोज़ 10 या 11 जो मर्जी वो इंस्टॉल कर सकते हो। वीडियो डेडिकेटेड मस्त बना रखी है, देख लेना। यहाँ जाते जाते एक काम जरूर करके जाएंगे भाई, ये पन्नी को यार स्लैश के तरीके से यहाँ पे हटाते हैं। ओ भाई अब आ रहा है ना जेन्युइन लुक पीसी का। ये पन्नियों ने तो बेकार कर रखा था मामला, और अब you can see the view भाई, ये अपना खतरनाक पीसी 1 लाख के आसपास का और डिस्प्ले इवन टॉप क्लास। तो दोस्तों ये कंप्लीटली सीन था, अलविदा टाटा बाय बाय कर दिया हमने यार पुराने वाले भी, अ, अल, ये ऐसा कुछ भी नहीं है भाई, रखा हुआ है वो भी यूज में आएगा, कुछ ना कुछ एक्सपेरिमेंट या ये सब करेंगे या pc build में भी आ सकता है। बाकी हाँ राइट now आप देख सकते हो पीसी अपना जोरदार चल रहा है। वैसे देखो मैं जो यार अभी तक सिस्टम यूज कर रहा था वो भी काफी पावरफुल है भाई देखा जाए तो। बाकी हाँ इसके कंपेयर में बोलूँ तो हाँ अब लग रहा है कि हमने सिस्टम टॉप लॉन्च करा है। अच्छा एक बार मैं आपको स्पेक्स दिखा देता हूँ किस तरीके के चल रहा है, थोड़ा सा मैंने चलाया था तो वो आप देख लो। दोस्तों ये अपना पीसी और देख सकते हो मैंने अभी तक इसको यार यूज में भी ले लिया क्योंकि यार नॉर्मल काम तो अपना स्टार्ट हो ही है। और यहाँ आप अगर डेस्कटॉप पे देखो तो ठीक है यार, एक्सपीरियंस अगर मैं आपको करके दिखाऊं, लाइक यार चीजें तो मैंने डाल दी है, अगर देखो तो यार ब्राउजर ब्राउजर बहुत ही यार फन, एकदम टच आराम से खुल रहा है। मतलब ये सब तो यार नॉर्मल टास्क है, इसके लिए यार बच्चों का खेल है ये सब करना तो। बाकी गेम्स वेम्स टेस्ट करेंगे, देख रहे हो कितने फास्टली ओपन हो रहा है। तो ब्राउजर ये एज जो होता है काफी लोग बोलते हैं ये यार सिंपल इसके दाएं हाथ का खेल है। इवन हमने यहाँ पे अभी वीडियो एडिटिंग करी और स्मूथ देख सकते हो सारी क्लिप्स, इसके ऊपर काफी लेयर में भी वर्क करा है। अगर मैं आपको दिखाऊं तो यहाँ देख सकते हो क्या क्या काम किया है और सब कुछ। या यही वीडियो जो आप देख रहे हो इस पीसी का, यही हमने इस पे शूट करी थी और ये भी काफी बढ़िया से, मतलब कोई भी यार लैग वैग नहीं है, आराम से रेंडर करने की जरूरत नहीं है क्योंकि सारी चीजें यार साथ में ही आराम से हो रही है। देख रहे हो ये पूरा सिस्टम मतलब सेट है, हमने इस पर हार्ड एडिटिंग भी करी है वो भी सही चल रही है।
मतलब वो सब तो यार एट पीक यार आर टी एक्स यूज़ कर रहे हैं, अच्छा प्रोसेसर है, काम तो यार धुआंधार चलेगा। बाकी हाँ, बाकी आओ यार अब आपको थोड़े से इसके स्पेक्स दिखा दूं, लाइक हम लोग क्या यूज़ कर रहे हैं, थोड़ा सा आइडिया आपको लग जाएगा। D X D I A G कर दिया और here you can see यार विंडोज इलेवन एंटरप्राइज हमें यहाँ पे मिलती है। साथ ही साथ यार ये अपने खुद ही इंस्टॉल करी है। बी सेवन सिक्सटी एम ईयर्स का जो चिपसेट है अपना, और सोनिक का जो मिलता है थोड़ा सा अलग टाइप का लुक वुक। और इसके अलावा भाई yes thirty two G B of RAM, और वो भी D D R five type की, एकदम फास्ट लगा दिए, आग लगा दो एकदम। और उसके अलावा I five twelve generation F मिलता है, ट्वेल्व सी पी यूज लिखे हुए, बताना छह कोर हो गया और बारह थ्रेड्स टोटल। और ये कुछ यार बेसिक हो गया। डिस्प्ले में तो अपना आर टी एक्स ही चल रहा है, वही चलता रहेगा, तो वो वाला सिस्टम हो गया। टॉप लॉन्च है यार, मेरे को पसंद आया। बाकी और भी बेहतरीन बिल्ड हो सकता है, पर यार ठीक है, इस हिसाब के पीसी के लिए बेस्ट है। कंप्लीटली ओवरऑल सीन था। होप सो यार आपको पसंद आया हो। पीसी कैसा लगा जरूर बताना कमेंट में। बाकी चलो इस वीडियो में इतना, अगर पसंद आई हो तो बिल्कुल भाई लाइक कर सकते हो, सब्सक्राइब बनता है टेक रिलेटेड वीडियोस के लिए, शेयर कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय यार, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।